तुम एक लुटेरे हो और लुटावा माल कभी किसी को रास नहीं आता है तुम्हें एक तोफ़ा भेज रहा हूं तुदरा देखो और अगर पसंद आए तो अपने उस यकीन और इतिबार के अलम बरतार को भी दिखाना है तिर देखते हैं नहीं किसमत का सिकत तुम्हें क्या दिखाता है एक दिन जरूर आप अपनी जबान से एक्रार करेंगी कहरीम ने आपके सारे नजरियर खलत साबित कर दिया है मैं तो चाहती हूं कि मेरी बहू उतनी ही पाकीजा और पार्सा साबित हो जितना मेरा बेटा उसे समझता है फिर देखना हथेली का चाला बना के असमाइश बने रहे हैं और अब भी तो मेरे लिए एक असमाइश ही बन रहे हैं लेकिन चीटिंग, मकारी, दुखेवाजी इस सब मेरे किल्दार का हैस्ताने हैं आपके लाडी को इतना तो पता होना चाहिए कि मैदान में उतरने के बाद करना क्या है मैं बहुत भौब जदाओ शाहिस्तान एक तो काम भी नहीं हो आपर से सर पे खत्रे की तलवार भी रटक रही है क्या वो वो शूटर पकड़ा गिया है? नहीं पकड़ा तो नहीं किया मगर कभी भी भी खबरा सकती है पुलीस जगा जगा चाबे मार रही है अरीज नाम आपको ज्यादा पसंद था या फिर डाट को मुझे या वकार को किसको यह नाम पसंद था? ओ सॉरी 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 अब समझी मैं आप यह चाहती है कि सल्मान को यह पताना चले कि वो मेहरीन आंटी का बेटा नहीं है क्योंकि अगर गोली चलने का पता सल्मान की हकीकी मा को चल गया तो वो बिचारी तो रोती गाती अपने बेटे को गले लगाने पहुंच जाएगी और अगर ऐसा हो गया तो आपका सारा प्लान चौपट हो जाएगा तेरे हवाले दिल कर दिया है मेरी आशकी को तूने जिद कर दिया है कितने सेलफलेस हो ना तुम ना गुसा करते हो ना जड़ करते हो उस लड़की से तो अभी से जलस हो रही हुआ जातानी को आन होगी वो खुशकिसमन पिल्टा ये दिल जाए जहां मिलना है गम मुझको वहां कुछ बगर है मुझे हपस चाहिए और चाहिए और चाहिए और चाहिए और चाहिए Aun Yasa तुर्ण दुनिया में बाज लोग ऐसे भी होते हैं जो बहुत से चीजें जस्ट फर्फर्म करेज़ते हैं मैं चाहती हूं कि हमें एक ऐसा घर बनाए जहां मुहबबत ही मुहबबत हो मेरी आंके सिर्फ आपको देखें और आपके लिए वाहिद मैं ही महबब हूं कहते हैं कि शादी उससे करनी चाहिए जो तुमसे महबबत करें बड़े फायदे होते हैं जिन्दगी बर इनसान लाड उठवाता रहता है तुम्हारी चाहे में टेस्ट की वैसे ही कमी है जैसे तुम में ब्यूटी की ऐसा क्यों कर रहे हैं अगर मेरे साथ जाना है तुम ट्रेस्ट चेंज करो तुम्हें कहा लगबत कमभथ मुहबबत इनसान को आसपास से ऐसे जकर लेती है जैसे अमर बेद और जान जाने तक जान नहीं छोड़ती माने ना माने ना दिल माने ना माने दिल के तुमेरा है इसकी शादी होने वारी है आज तारीख तेया हो जाएगी फिर क्या करोगे तुम इस पर चीकने से कोई फाइदा नहीं होगा जो करने है खुद करो मैं क्या करूँ मेरे अभी समझ में कुछ नहीं आ रहा है समझना तो तुमको ही पढ़ेगा जा जाके चनार खान से बात करो उसे बताओ जाके कि तुम अपाने से महबत करते हो बाबा को पता चला क्यामत आजाएगा क्यामत क्यामत आता है तो आजाए बाबा मैं आपाने को नहीं पागो इसके पीशे! बचना नहीं चाहिए! मैं पीद दिल करता है पिक ज़बी पट जाएँ रून मुसके अंदर पढ़ा होगा मैं हम से कोई जमीन के अंदर नहीं जाएगा समीन के अंदर जाएगा तो वो तुश्मान जाएगा और आपको पता है रहा है हमको दुश्मन का सर नजर आगा जनार खौन एसे एसे जमीर में चार निकालेगा कि नम किया है उसका? किसका? जिसका साथ तुम्हारा शादी हो रहा था बादिल बादिल नम है उसका है यह था क्या कह रहे है आप में कुछ समझ नहीं रही? है का मतलब है कि वो जन्दा है तुम्हे थाक है न चाहिए तुम्हे कैसे पता? क्यों अभी तक जन्दा है परवर्दिकारा परवर्दिकारा आप अपनी लाइफ में कभी नहीं हा रहे ना? हमेशा से हर चीज में जीतने आएं जिन्देगी के किसी भी मैदान में मैं यह सोच कर उत्रा ही नहीं कि मैं हार होगा तो मैं तो क्या कोई भी लड़की होती हो अपना दिल सरूर हार जाती सुल्तान में आपसे महबद करती हैं इस तरह के फजूल फैशन तुम पर सूट नहीं करते हैं सब लोग किरे हाथों के बहुत तारीफ करते हैं तुमारे हाथ काफी सख्त है तुमारे हाथ काफी सख्त है यह बहुत परी लग़ी है तुमारे नियूस कुछ आदा ही बड़े नहीं अब जैसा चाहेंगे मैं उसी रूप में खुद को डाल लोगी तो पर करो ना कोशिच समझने की यह क्यूं थाबित करने पर तो लियो कि तुमारे तसर है मुझे वागए आपकी समझ नहीं आते तुमारे ना एक बड़ में कुछ होते हैं मुझसे सवाल जबाब करने का हक मैंने किसी को नहीं दिया है और अगले ही पर में कुछ और मैं ऐसा ही हूँ और ऐसे ही इनसान से इश्क हुआ है तुम्हें जब का तुम्हें और लगलुम्हिं और क्वाए नहीं झाल झाल